नमस्कार दोस्तों मैं संजिना सुकला अपने चैनल में आप लोग का बहुत-बहुत स्वागत करती हूं आज मैं आप लोग के लिए इस स्वेटर का तीसरा पार्ट लेकर आए हूं जिसमें की गाला घटाना पीछे के तरफ के और कंधा जुआइंट करना हम बताएंगे आगे के तरफ के पाला है जिसमें हम 29 फंदा यहां पर छोड़े हैं कंधा के लिए और यहां कंधा घटाय थे वहां से जो लाइन है शिकड़ी जैसा इसको हम 32 शिकड़ी त्यार किये हैं तो मेरा इतना कंधा बन के तयार हो गया है और इधर गाला है गाला घटाना हम दूसरे पाट में बताए हैं पीछे के तरफ दो आंगोर तक जब बाकी रहेगा मेरा पाला तो हम बीच में सारे फंदा को उतार देंगे और 36 फंदा 35 फंदा यहां पर रखे हैं इधर भी 35 फंदा रखे थे तो हर सलाई में एक एक फंदा घटाते हुए और 29 फंदा यहां पर बचा हुआ है तो धागे को हम काट लिए और इधर के तरफ धागे को जवाइंट करेंगे इधर हम धागे जवाइंट कर दिये हैं और एक दो फंदा में हम सलाई डाले और दो का एक कर दिये अब सारे फंदा को उल्टा बनाई करेंगे पीछे के तरफ से सारे फंदा को उल्टा बना दिये और फिर आगे के तरफ से दूसरे सलाई में सारे फंदा को सिधा बनाएंगे आगे के तरफ से सारे फंदा को सिधा बुनाई किये और लास्ट में मेरा दो फंदा बचा हुआ है तो दोनों में सलाई डालेंगे और दो फंदा का एक कर दिये फिर पीछे के तरफ से भी हम बुनाई ये स्टार्ट करेंगे तो दो फंदा में सलाई डालेंगे दो फंदा का कर दिए इस तरह दोनों तरफ से हम एक एक फंदा घटाते हुए 29 फंदा जब मेरा बचेगा तो दो आंगूर बुनाई कर देंगे कंधा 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 जोइंट करने के लिए यह वी उल्टा है पिछे कपला है और आगे के तरफ का यह वी उल्टा है अब तीसरे सलाई से हम इस सलाई से लेंगे फिर एक फंदा इस सलाई से लेंगे अब इस तरह सारे फंदा को हम उतार लेंगे सारे फंदा को सलाई पर उतार लिए एक सलाई पर हो गया अब हम दो फंदा में सलाई लाएंगे और दो फंदा का एक कर देंगे फिर सलाई पर फंदा डालेंगे फिर दो तीन फंदा में सलाई लगाएं फिर तीन का एक किये फिर तीन फंदा में सलाई लगाएं फिर तीन का एक किये इसी तरह से सारे फंदा को हम उतारते हुए कंदा को ज्वाइंट कर लेंगे सारे फंदा को हम उतार दिये लाश्ट में एक फंदा बचा तो इसको हम इस तरह से तोड करके बांध लेंगे इसके बीच से लगा करके तो बांध दिये पंदा रेजवाइंट हो गया अगर आप लोगों अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए